Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking.
So friends, ये है मेरी Honda Hness motorcycle और इस Motorcycle में एक Oxygen Sensor है। इनफैक्ट हर एक बी एस सिक्स बाइक में ये Oxygen Sensor होता है, be it R E Classic, Hunter, Ronin, okay. और ये बहुत इंपॉर्टेंट Sensor होता है, एक छोटा सा Sensor है पर बहुत काम की चीज़ है। और ये एग्जॉस्ट पाइप के स्टार्टिंग में होता है। ये जानते हैं ये क्या काम करता है। Hello friends, welcome back. I hope आप जहाँ भी होंगे अच्छे होंगे। आज का बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। आज हम बात करेंगे O2 sensor, oxygen sensor, okay. ये सारी मॉडर्न डे बाइक्स में होता है, जैसे Ronin, Honda Hness CB350, RE Classic, RE Meteor, Hunter, so on and so forth, Interceptor, ये सारी बाइक्स में Oxygen Sensor या O2 sensor होता है, ओके। अब ये क्या काम करता है इसके बारे में बात करते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है Motorcycle का। एक छोटा सा Sensor होता है बट वो इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आज हम उसके बारे में बात करेंगे, ओके। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, ओके। और जिन्होंने Subscribe नहीं किया है please do subscribe. I will be inspired to create more such videos for you. Let's start the video.
Can we make a move? Overthinking, you and I.
Friends, जिन्होंने मेरा प्रीवियस वीडियोस देखे हैं, Know Your Motorcycle Series के पहले के वीडियोस देखे हैं, मैंने उसमें क्लियरली बताया था कि Motorcycle इंजन जो होती है वो कैसे काम करती है, राइट। एक, एक, अ, सिलेंडर होता है, वो सिलेंडर में पिस्टन ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है, राइट। और वो सिलेंडर के अंदर बेसिकली एक कंबशन चैम्बर होता है पिस्टन के थोड़ा सा ऊपर, जिसमें फ्यूल that is petrol और एयर का मिक्सचर जाता है और स्पार्क प्लग के थ्रू वो एक कंट्रोल ब्लास्ट क्रिएट होता है, एक ब्लास्ट जनरेट होता है, राइट। तो, अ, फ्यूल के साथ, पेट्रोल के साथ हवा की भी ज़रूरत होती है, वो भी मैंने बताया था, एक, उसका भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बताया था कि हवा की क्यों ज़रूरत होती है। फ्यूल और एयर दोनों के मिक्सचर की ज़रूरत होती है एक Motorcycle को चलने के लिए, ओके। उसके लिए एयर फिल्टर भी होता है हमारा। सो, अ, उसका एक रीज़न मैंने बताया था हवा की क्यों ज़रूरत होती है, राइट। अगर आप कैंडल के ऊपर ग्लास रख देंगे तो कैंडल बुझ जाती है, राइट, because वो Oxygen ख़त्म हो जाता है, तो वो जो कैंडल जो फ्लेम बर्न करती है, फ्लेम प्रोड्यूस करती है, फ्लेम बंद हो जाता है, because वो, अ, फायर को Oxygen की ज़रूरत होती है। उसी तरह से पेट्रोल को इग्नाइट करने के लिए भी एयर की ज़रूरत होती है, Oxygen की ज़रूरत होती है, ओके। Now ये Oxygen Sensor क्या करता है? तो जैसे मैंने बताया था कि जो फ्यूल और एयर का मिक्सचर बर्न होता है सिलेंडर में, कंबशन चैम्बर में, राइट, तो वो जब बर्न होता है तो पिस्टन नीचे जाता है, राइट। वो फोर स्ट्रोक्स के बारे में भी मैंने बताया था, फोर स्ट्रोक्स क्या होते हैं Motorcycle इंजन के अंदर, फोर स्ट्रोक इंजन के अंदर, राइट। तो जब भी फोर्थ स्ट्रोक होता है, चौथा स्ट्रोक होता है, जो जब वो पुश आउट करता है गैसेस को एग्जॉस्ट के थ्रू, एग्जॉस्ट पाइप जो होता है उसके थ्रू पुश आउट करता है, राइट। तो ये oxygen sensor just at the starting point of the exhaust, जो आपका सिले-, आपका जो साइलेंसर है या एग्जॉस्ट पाइप है, उसके स्टार्टिंग में ये Sensor लगा होता है, ओके। तो ये क्या करता है बेसिकली, ये सेंस करता है Oxygen को कि ये जो, तो ये जो फोर्थ स्ट्रोक है, जो एग्जॉस्ट स्ट्रोक है, राइट, ये एग्जॉस्ट स्ट्रोक ने जो गैसेस पुश आउट की है वो, वो एग्जॉस्ट में, अनबर्न गैसेस में Oxygen का कंटेंट कि-, कितना है, ओके, ये वो सेंस करता रहता है पूरा दिन। इसका, इसका पूरी लाइफ यही काम रहता है, ये Sensor का सेंस करता रहता है, गैसेस को सेंस करता रहता है, ओके, और Oxygen का कंटेंट को वो गैसेस में से सेंस कर, करता रहता है। अब ये क्यों करता रहता है? बेसिकली वो इसके लिए करता है क्योंकि, अ, जैसे मैंने आपको बताया कि हवा और पेट्रोल का मिक्सचर चाहिए, ओके, इग्नाइट करने के लिए। तो फो-, fourteen grams of, okay, fourteen grams of air के साथ साथ वन ग्राम ऑफ पेट्रोल चाहिए। This is an ideal situation. One gram of petrol is required along with the fourteen grams of air, okay, ये मिक्सचर होता है। तो, तो ये कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स, एयर का कंटेंट बढ़ जाता है, ओके, Oxygen का कंटेंट बढ़ जाता है। तो उससे क्या होगा, अगर एयर बढ़ जाएगा, Oxygen कंटेंट बढ़ जाएगा, तो फ्यूल पेट्रोल का कंटेंट कम हो जाएगा, राइट। उसकी वजह से क्या होगा, you will not be able to get proper performance, right. तो ये सेंस करता है कि जब, जब एग्जॉस्ट गैसेस बाहर निकलती हैं साइलेंसर में से, एग्जॉस्ट में से, तो ये सेंस करता है कि Oxygen कितना है, क्या Oxygen बहुत ज़्यादा है। अगर बहुत ज़्यादा है तो इमीडिएटली वो ईसीयू को बताता है। Basically it keeps passing on the information to ECU, okay. ये गैसेस का, एग्जॉस्ट का, Oxygen का जो सेंस करता रहता है, वो इन्फॉर्मेशन वो ईसीयू को देता रहता है, ओके। तो अभी ईसीयू को पता चला है कि Oxygen बढ़ गया है, एयर जो है वो ज़्यादा जा रहा है, फ्यूल कम जा रहा है, तो फिर ईसीयू अकॉर्डिंगली उसको बैलेंस करेगा, okay. It will try to increase the parts of fuel, parts of petrol, okay. It will try to balance, it will try to maintain one is to fourteen, okay.
अगर एयर ज़्यादा है तो उसको बोलते हैं लीन मिक्स, उसको बोलते हैं लीन मिक्सचर। बट कभी-कभी क्या होता है, पेट्रोल ज़्यादा चला जाता है और एयर कम हो जाता है, तो तभी भी oxygen sensor को पता चल जाएगा कि ये एयर कम है, राइट। एग्जॉस्ट में से जब गैसेस पास होती हैं तो वो फटाक से स्निफ करता है कि Oxygen कम है, okay, and then it passes back the information to ECU. तो जब पेट्रोल ज़्यादा हो जाता है कंपेयर टू एयर या oxygen, that means it's a rich mix, और उसकी वजह से क्या होगा ना, आपको माइलेज नहीं मिलेगा, आपको फ्यूल माइलेज नहीं मिलेगा बिकॉज आपका फ्यूल ज़्यादा बर्न हो रहा है,
ये बड़ी अच्छी बात कही है।
ओके। तो ये पूरा टाइम, पूरी लाइफ Motorcycle की ये Sensor का यही काम है, स्निफ करता रहता है, basically sniffs, okay, all the gases and the oxygen, okay. आप कोई भी Motorcycle में देखेंगे कैटालिटिक कन्वर्टर के पहले ही Oxygen Sensor होता है। मैंने कैटालिटिक कन्वर्टर का भी वीडियो बनाया हुआ है, जिन्होंने नहीं देखा है प्लीज़ देख लीजिए। हर एग्जॉस्ट के अंदर एक कैटालिटिक कन्वर्टर होता है BS6 Bikes में, और उसका मैंने पूरा एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है। आप, अ, डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो Know Your Motorcycle Series की एक लिंक है, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा, ओके। सो, सो ये होता है फ्रेंड्स इसका पर्पस। अभी ये, आ, सारे मैकेनिक्स जो होते हैं, आप गैरेज में जाएंगे सारे मैकेनिक्स को ये पता होता है इसका वर्किंग कैसे होता है, राइट। स्पेशली जिनको BS6 Bikes के का नॉलेज है, आ, आप Honda Hness की वर्कशॉप में जाएंगे उनको भी पता होता है। एक मल्टीमीटर होता है, मल्टीमीटर के थ्रू वो लोग चेक करते हैं इस whether, uh, oxygen sensor is working और इट हैज़ इश्यूज। वो एरर कोड जनरेट करता है। आप मल्टीमीटर, मल्टीमीटर कनेक्ट करेंगे, ओके, वो मल्टीमीटर जैसे ही आप कनेक्ट करेंगे आ, उसमें, उसमें रीडिंग दे देता है, कोड्स दे देता है, डिफरेंट एरर्स होते हैं, अलग-अलग एरर्स का कोड दे देता है। अगर Oxygen, अ, Sensor ख़राब है तो उसका एक कोड होगा, ओके। सो अकॉर्डिंगली जो मैकेनिक्स होते हैं, ऑटोमोबाइल इंजीनियर्स होते हैं, हमारे वर्कशॉप के जो एक्सपर्ट्स हैं, उनको पता चल जाता है कि there is some problem, okay. So fuel mileage के बहुत और भी रीजंस हैं, खाली Oxygen Sensor के इश्यूज़ की वजह से फ्यूल माइलेज कम होता है ऐसा भी नहीं है, but this is also one of the reasons, but there are also more different other reasons why आपका फ्यूल माइलेज अगर ड्रॉप होता है तो वो क्यों होता है, उसके और भी रीजंस है। तो मैं in future videos I am going to touch upon all these BS6 technologies, okay. तो उससे आपको पता चल जाएगा कि क्या डिफरेंट डिफरेंट वेरियस रीजंस हो सकते हैं for drop in fuel, fuel mileage और drop in power and so on and so forth, जो अदर इश्यूज होते हैं Motorcycle में। तो मुझे बताना फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा। आई होप आपको ये वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा। अगर इन्फॉर्मेशन काम की थी तो प्लीज़ लाइक करना, ओके। आपके लाइक से इंस्पिरेशन मिलती है। और जिन्होंने Subscribe नहीं किया please subscribe. I will be motivated to bring more such videos for you, और also you will not miss my future videos, okay. Until my next video, take good care of yourself, ride hard, ride fair.